वेल्कम बैक तो माई यूटूब चैनल आज हम बनाएंगे चिकेन लीवर देखिए यह चिकेन लीवर और उसके साथ में है चिकेन का जो पेट होता है और उसके साथ उसका इंग्रीडियन है यह है प्याज धनिया टमेटो और अदरक लसन और चिली का पेस्ट तो अभी हम चि हमने तेल दाल दिया है अभी तेल को थोड़ा गरम होने देंगे उसके बाद हम धालेंगे प्यास ओके तो हमारा तेल गरम हो गया अभी हम धालेंगे प्यास तो हमारा प्यास लाल हो चुका है दाउ हो चुका है तो अभी हम दालेंगे यह पेस्ट अल्दी लसन और चिली का पेस्ट पुरा सम मिक्स करना है यह से मिक्स करना है अभी हम दालेंगे हल्दी और अभी दाने के बाद प्रासा मिक्स करो तो हम दालेंगे गरम मसाला देके गरम मसाला और इसको अच्छा से मिक्स करो अभी हम दालेंगे चिकन लिवर और इसको अच्छा से मिक्स करना है हमने मीड ढाल दिया है अभी मीड को पकनी देंगे थोड़ा से अच्छा से कम से कम 20 मिनिट तक इसको अराम से पकाएंगे इसके बाद हम दालेंगे टैमेटो और लास में धालेंगे धनिया तो चलिए अभी मीड को पकनी देते हैं अभी हो गया 20 मिनिट और हमारा चिकेन लिवर थोड़ा थोड़ा पक चुका है पुरी तरह पका नहीं है अभी हम दालेंगे टैमेटो यह आया टैमेटो अभी इसको अच्छा से मिक्स करेंगे टैमेटो का पानी सूकने देंगे और हमारा चिकेन लिवर फ्राई करी रेडी दालेंगे हम नमक नमक तो आपके स्वात के अनुसार आप लोग धालिए जड़ाया कम यह हुआ नमक और अभी हम लास के लिए धालेंगे धनिया पता और उसके बाद इसको तो आपसे मिक्स करेंगे और अभी हम बस एक मिनिट के लिए पखनी देंगे उसके बाद हमारा चिकन लीवर रेडी उसके बाद आपको खाके दिखाएंगे कि कैसा बना है तो चलिए दो मैं आपको दिखाता हूँ इसको खाके यह बना कैसा है के गाइस तो देख सकते हैं आप लोग हमारा चिकन लीवर फ्राई रेडी हो गया है स्पाइसी है चलो टेस्ट करके देखते हैं यह वाला देखिए तो खाके देखते हैं बहुत ही बारिया तो बहुत ही बारिया तो कि गाइस थेंक्यों सो मच आप लोग भी चिकन लीवर बना ही है और यह वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राब कीजिए झालो